संसद में बजट सत्र को लेकर हुई सर्वदलिय बैठक के दोरान पीम मोदी ने किसान आंदोलन को लेकर बड़ा बयान दिया सूत्रों की माने तो पीम मोदी ने सभी पार्टी के नेताओ से कहा कि किसान और सरकार के बीच बाच्चीत का रास्ता हमेशा खुला है उन्होंने कहा कि मैं नरेंदर तोमर की बाद दोहराना चाहूंगा भले ही सरकार और किसान आम सहमती पर नहीं पहुंचे हैं लेकिन हम किसानों के सामने विकल्प रख रहे हैं वो इस पर चर्चा करें किसानों और मेरे बीच बस एक कॉल की दूरी है सरवदलिय बैठक में पीम नरेंदर मोदी ने कहा कि सरकार सभी मुद्दों पर चर्चा के लिए तैयार है और इस चर्चा में सभी विश्यों पर चर्चा होगी और सभी पार्टियों को बोलने का मौका मिलेगा पीम नरेंदर मोदी ने कहा कि क्रिशी मंतरी नरेंदर सिंग दोमर के द्वारा किसानों को दिया गया ओफर अभी भी है किसानों से सरकार बाचीत के लिए हमेशा तैयार है अगर आपको इन्यूस पसंद आई तो लाइक और शेयर करें और अपने व्यूस हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं ऐसे ही लेटिस अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूस के लिए